सर मैं कुछ और क्वेश्चंस ले रहा हूँ। सर यदि शादी के बाद लड़की को ये पता चला कि उसको muscular dystrophy है और उसकी शादी नॉर्मल लड़के से हो, तो क्या बच्चे में ये प्रॉब्लम ट्रांसफ़र होगी?
नॉर्मली मैं Dr. D'Pankar Banerji बोल रहा हूँ Jabalpur से, Ideal Fertility IVF and Genetic Centre Private Limited, जो कि Jabalpur में स्थित है। और हम रेगुलरली IVF ICSI blastocyst transfer और Fetal medicine गर्भस्थ शिशु का काम करते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये जेनेटिक संबंधित रिलेटेड है और usually Duchenne muscular dystrophy females में नहीं होती है, मोस्टली वो कैरियर्स होती हैं। और इनका यदि मैरिज यदि किसी नॉर्मल बच्चे से होता है तो ये एक्स लिंक ट्रांसमिटेड डिजीजेज होती हैं। आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि यदि इनका ये फीमेल है और ये मेल है, इनका जो डुशेन muscular dystrophy का जो जीन है वो किसी एक एक्स वाले क्रोमोसोम में रहता है। अब यदि ये और ये मिलके यदि यहाँ आते हैं तो ये फीमेल एज ही कैरियर बनेगी। अब ये जो वाई है और ये, इसमें चूंकि दूसरा एक्स संभालने के लिए नहीं है तो ये जो बच्चा है मेल, इसको DMD या बीएमडी होने का चांस रहता है। जब भी ऐसे पेशेंट प्रेग्नेंट होते हैं तो उनको प्रीनेटल टेस्ट करा लेना चाहिए, क्योंकि ये लड़कियों में नहीं होगा, पर यदि लड़की की मैरिज कैरियर से यदि नॉर्मल लड़के से होती है तो मेल में इफेक्ट होने का चांस रहता है।
सर मैं बांग्लादेश से हूँ और मेरा तीन एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो गया और दोनों फैलोपियन ट्यूब रिमूव हो चुका है, क्या मैं IVF करवा सकता हूँ?
एक तो तीन एक्टोपिक प्रेगनेंसी होना एक बहुत ही अनयूजुअल चीज़ है, हो सकता है आप मेडिकली मैनेज्ड हो ताकि दोबारा फिर से हुआ है, और आपके दोनों ट्यूब यदि मतलब आपको यदि एक्टोपिक हुआ है तो डेफिनेटली आपको जितना जल्दी हो सके IVF का सहारा लेना चाहिए। और आप देवेंद्र जी से बात करके आप वीज़ा और जो इनविटेशन का पूरा काम कर सकते हैं।
सर ट्यूबेक्टमी रीओपन करवाने में क्या प्रोसेस होता है? क्या ये लेज़र से होता है या ओपन?
मोस्टली मैं अपने बारे में कह सकता हूँ कि ये चीज़ें मैं नॉर्मली ओपन करके ही करता हूँ, पर माइक्रो सर्जरी से करता हूँ। और ट्यूबेक्टमी यदि सिजेरियन के समय हो रखी हो या फिर बहुत ज़्यादा ट्यूब डैमेज हो रखी हो तो उसमें रिवर्सल का चांस कम रहता है। लेप्रोस्कोपिक ट्यूबेक्टमी जो बहुत लंबे समय तक नहीं हो उसमें रिवर्सल का चांस, उसमें सक्सेस होने का चांस ज़्यादा रहता है। यदि वैसा है तो मैं IVF की भी सलाह देता हूँ।
मेरी एज thirty eight A M H point zero seven है, ओवेरियन पॉइंट ज़ीरो सेवन।
पॉइंट ज़ीरो सेवन।
आपका वीडियो देखा ओवेरियन रिजुविनेशन, इससे क्या फ़ायदा मिलता है?
देखिए, ओवेरियन रिजुविनेशन अगेन जैसे एंडोमेट्रियल स्क्रैचिंग है, ओवेरियन रिजुविनेशन कोई मैजिक नहीं है, बट ये देखा गया है कि ये वैसे ही है जैसे आपके पेड़ में कोई यदि फल खूब लग रहे हो और वो यदि अचानक कम देने लगे तो आप उसको प्रूनिंग करते हो। प्रूनिंग से जो स्टेम सेल्स होते हैं उसमें नई कोपलें निकलती है, नया ब्रांच निकलता है, नए फल निकलते हैं। ऐसा ही सिस्टम ओवेरियन रिजुविनेशन का है। उसके जो रेस्टिंग स्टेम सेल्स होते हैं वो एक्टिवेट होते हैं, इसको हिप्पो सिग्नलिंग बोलते हैं। उससे हो सकता है कि आपका जो पुनः हम स्टिमुलेट करें तो हमको एक या दो अच्छी क्वालिटी के एग मिल सकें जिसमें आप प्रेग्नेंट हो सके हो। मेरा जो प्रिंसिपल है काम करने का, बच्चा केवल एक अच्छे अंडे क्वालिटी से भी हो सकता है, तो क्यों ना उसका चांस लिया जाए। तो ऐसे केसेस जिसमें low amh, जिनमें बार बार उनको एम्ब्रियो डोनेशन या एग डोनेशन की सलाह दी गई, तो क्यों ना उस लेडी का, जो कि उसका अधिकार है मेरे हिसाब से, खुद के बायोलॉजिकल सीड से खुद का बायोलॉजिकल बेबी करने का प्रयास किया जाए।
सर, एजोस्पर्मिया में बिना TESA लगाए कैसे पता चलता है कि अंदर स्पर्म है कि नहीं?
ये क्वेश्चन बहुत लोग करते हैं। ये एक एंड्रोलॉजिकल इवैल्यूएशन है और ये आप कह सकते हो कि एक ग्रॉस असेसमेंट होता है। फैक्ट्री का एक असेसमेंट होना चाहिए, मैनेजमेंट को देखना, मैसेंजर को देखना और फैक्ट्री को देखना करके एक असेसमेंट होता है कि कितना चांस है निकलने का। ये असेसमेंट 70 टू 80 परसेंट करेक्ट हो सकता है, 20 से 30 परसेंट असेसमेंट गलत भी हो सकता है। पर प्रॉब्लम ये होती है कि आप यदि TESA करेंगे, यदि अंडे निकाले और उस दिन नहीं निकला, तो पेशेंट ये बोल सकता है कि आप पहले निकाल के देख सकते थे, जो थोड़ा मुश्किल होता है कि यदि उस दिन निकले तो फिर हम स्पर्म को रखेंगे कैसे, जो फ्रीजिंग में थोड़ी मुश्किल होती है। सुनने और जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप इस चैनल को अभी तक देख रहे हैं तो आप इस चैनल को कृपया सब्सक्राइब करिए। सब्सक्रिप्शन फ्री होता है और हमको उससे काफ़ी उत्साह मिलता है। और आप इस चैनल में यदि इन जानकारियों को आपको अच्छी लगती है तो इस जानकारियों को आप अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को शेयर भी कर सकते हैं। आप हमारे Ideal fertility के दूसरे सोशल मीडिया हैंडल जैसे फेसबुक पेज के Ideal fertility और इंस्टाग्राम के Ideal fertility पेज पर जाकर आप अपने विचार और सुझाव और क्वेश्चन रख सकते हैं। हमारी कोशिश ये रहती है कि हम आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस को लेके जो कि रिलेवेंट लगते हैं हम उनको जवाब दे सकें, ताकि आपको घर बैठे उनका आंसर मिल सके। सुनने और जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।